रोमियों के नाम पॉलुस प्रेवित की पत्री दूसरा अध्याए सो हे दोश लगाने वाले तू कोई क्यों नहो तू निरुत्तर है क्योंकि जिस बात में तू दूसरे पर दोश लगाता है उसी बात में अपने आपको भी दोशी ठहराता है इसलिए कि तू जो दोश लगाता है आप ही वही काम करता है और हम जानते हैं कि ऐसे ऐसे काम करने वालों पर परमेश्वर की और से ठीक ठीक दंड की आग्या होती है और हे मनुश तू जो ऐसे ऐसे काम करने वालों पर दोश लगाता है और आप वे ही काम करता है क्या यह समझता है कि तू परमेश्वर की दंड की आग्या से बच जाएगा क्या तू उसकी कृपा और सहन शीलता और धीरज रूपी धन को तुछ जानता है और क्या यह नहीं समझता कि परमेश्वर की कृपा तुझे मन फिराव को सिखाती है पर अपनी कठोरता और हठीले मन के अनुसार उसके क्रोध के दिन के लिए जिसमें परमेश्वर का सच्चा न्याय प्रगट होगा अपने निमित क्रोध कमा रहा है वे हर एक को उसके कामों के अनुसार बदला देगा जो सुकर्म में स्थिर रहकर महिमा और आदर और अमर्ता की खोज में है उन्हें वह अनंत जीवन देगा पर जो विवादी हैं और सत्य को नहीं मानते वरन अधर्म को मानते हैं उन पर क्रोध और कोप पड़ेगा और क्लेश और संकट हर एक मनु जो भला करता है पहले यहूदी को फिर युनानी को क्योंकि परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता इसलिए कि जिन्होंने बिना व्यवस्था पाए पाप किया वे बिना व्यवस्था के नाश भी होंगे और जिन्होंने व्यवस्था पाकर पाप किया उनका दंड व्यवस् पर होगा क्योंकि परमेश्वर की यहां व्यवस्था के सुनने वाले धर्मी नहीं पर व्यवस्था पर चलने वाले धर्मी ठेराए जाएंगे। पर दोश लगाती या उन्हें निर्दोश ठेराती हैं जिस दिन परमेश्वर मेरे सुसमचार की अनुसार यिश्व मसी के द्वारा मनुश्यों की गुप्त बातों का न्याय करेगा। का अगवा और अंधकार में पड़े हुऊं की जोती और बुद्धिहिनों का सिखाने वाला और बालकों का उपदेशक हूं और ग्यान और सत्ति का नमूना जो व्यवस्था में है मुझे मिला है। सो क्या तू जो औरों को सिखाता है अपने आपको नहीं सिखाता। क्या तू जो चोरी न करने का उपदेश देता है आप ही चोरी करता है। तू जो कहता है व्यविचार न करना क्या आप ही व्यविचार करता है। तू जो मूर्तों से घ्रणा करता है क्या आप ही मंदिरों को लूटता है। तू जो व्यवस्था के विश्य में घमन करता है क्या व्यवस्था न मानकर परमेश्वर का अनादर करता है। क्योंकि तुम्हारे कारण अन्य जातियों में परमेश्वर के नाम की निंदा की जाती है जैसा लिखा भी है यदि तु व्यवस्था पर चले तो खतने से लाब तो है परंतु यदि तु व्यवस्था को न माने तो तेरा खतना बिन खतना की दशा ठहरा सो यदी खतना रहित मनुष्य विवस्ता की विधियों को माना करे तो क्या उसकी बिन खतना की दश्या खतने के बराबर न गिनी जाएगी और जो मनुष्य जाती के कारण बिन खतना रहा विवस्ता को पूरा करे तो क्या तुझे जो लेख पाने और खतना किये जाने पर भी विवस्ता को माना नहीं करता है दोशी न ठहराएगा क्योंकि वह यहूदी नहीं जो प्रगट में यहूदी है और न वह खतना है जो प्रगट में है और देह में है पर यहूदी वही है जो मन में है और खतना वही है जो हिर्दय का और आत्मा में है न की लेख का ऐसे की प्रशंसा मनुश्यों की ओर से नहीं परंतु परमेश्वर की और से होती है